दीदी आवाज नहीं आ रही आपकी।
अगली आवाज मैं नवीन कुमार सिंह जी को देती हूँ कि वो अपना काव्य पाठ प्रस्तुत करें। नवीन कुमार सिंह जी,
जी, सादर प्रणाम सभी प्रबुद्ध जनों को।
स्वागत है, स्वागत है आपका।
मैं जल्दी ही शुरू करता हूँ। मेरी कविता के शीर्षक हैं डॉक्टर Bhimraoambedkar जी। जब सोने की चिड़िया का, जब सोने की चिड़िया का दिल पत्थर हो जाता है, उस पत्थर दिल पे जब ऊंच नीच का सत्तर हो जाता है, जब मनु का मानुष उथला हो जाता है, मानवता को पैरों तले कुचला जाता है, जन्मजात माथे पे कलंक मढ़ा जाता है, जन्मजात माथे पे कलंक मढ़ा जाता है, नसीब की हथेली पे रंक गढ़ा जाता है। यदा यदा अनाचार असीम हो जाते हैं, यदा यदा अनाचार असीम हो जाते हैं, भीषण भंजन करने को भीम हो जाते हैं। जिन राम ने शबरी के जूठे बेरों को खाया है, कैसे पावन आँगन में मनहूस बना वो साया है। जिनके जिनके लिए कुओं के पानी जर जाते हैं, लाचारी की आँखों के भी पानी मर जाते हैं। स्कूलों में कुण्ठित कुण्डियाँ लग जाती हैं, निरंकुश दमन की पगडण्डियाँ बन जाती हैं। जब ग़ुलामी में भी अपनों की ग़ुलामी बसती है, जब ग़ुलामी में भी अपनों की ग़ुलामी बसती है, मनमानी का राज और अधम जवानी सस्ती है। जब धर्म ही मानव धर्म से, जब म, जब धर्म ही मानव धर्म से बेडगर हो जाते हैं, तब नई डगर बनाने को अंबेडकर हो जाते हैं। वीर मराठा माटी में अंबावड़ेकर आ जाते हैं, उनका असली नाम अंबावड़ेकर आ जाते हैं, गुणों से पारस होने पे गुरु का नाम पा जाते हैं। माँ शारदे के मंत्र सुनते उनकी धवल गोद में वास है, अविरल उत्कंठा का जाप और शोध की अभिलाष है। बेबसी लाचारी से खौलता रग में सैनिक का खून है, ऊबड़ खाबड़ धरती को समतल करने का जुनून है। प्रखर मेधा के दम रजवाड़ों में मणि से चमके हैं, प्रखर मेधा के दम रजवाड़ों में मणि से चमके हैं, भेदभाव की होलिका दहाने को मशाल से दमके हैं। पश्चिम की भ्रामक कलमों को तीखे तर्कों से काटे हैं, पश्चिम की भ्रामक कलमों को तीखे तर्कों से काटे हैं, नस्ल भेद की अफवाहों के गालों पर मारे देशी चाटे हैं।
नासूर बन चुके घावों की जड़ थहाने को जाते हैं, एक दूसरे को छोटा, एक दूसरे को छोटा दिखलाते घराने पाते हैं। अपने घर वाले ही, अपने घर वाले ही जब आँगन में नागफनी बो जाते हैं, शूल चुभान, शूल चुभाने को बाहर वालों के हजारों हाथ हो जाते हैं। गांधी जी के विचारों से सम्मान सहित टकराते हैं, सत्याग्रह अहिंसा के वज्रों को अपनाते नहीं कतराते हैं। सत्याग्रह मंदिर का फूंक कर सोयों को धधकाते हैं, शिक्षा एका संगठन के मंत्र से महायज्ञ ठनवाते हैं। धारदार कलम से जन चेतना की अलख जगाते हैं, ओजपूर्ण कंठों से, ओजपूर्ण कंठों के भाषण पत्थर तक पिघलाते हैं। सत्ता की सहभागिता के रास्ते समता संभव करवाते हैं, भावी जागरूक मतदाता के सपने आँखों में बो जाते हैं। राष्ट्र राष्ट्र अखंडता सर्वोपरि का नया वर्ण बनाते हैं। राष्ट्र, हाईलाइट करना चाहूँगा मैं, राष्ट्र राष्ट्र अखंडता सर्वोपरि का नया वर्ण बनाते हैं, निज हितों को आहूत कर महाभारत का कर्ण बनाते हैं। लोगों से रत्ती भर भी बैर नहीं है, लोगों से रत्ती भर भी बैर नहीं है, लोग तो सारे अपने हैं, शोषण के रावण को भस्म कर राम राज्य के सपने हैं। कानून का मैं पुजारी, अन्याय किसी से सह नहीं पाया हूँ, रक्षा करने अंतिम की भी, रक्षा करने अंतिम की भी कवच संविधान का दे आया हूँ, कवच संविधान का दे आया हूँ। जब सिंहासन भीड़ के हवाले हो जाते हैं, जब सिंहासन भीड़ भीड़ के हवाले हो जाते हैं, तब उस भीड़ के इरादे काले हो जाते हैं। अंधों के बहुमत को शोषण का रोग धर लेता है, सत्ता का लोभ अन्याय का भोग कर लेता है। अं, अंतिम तीन लाइनें हैं जो कि अंबेडकर जी की आत्मा से समझिए निकल निकल रही हैं। वो संदेश क्या देना चाहते हैं? मुझे गोद लेकर सत्ता की आस लगाना ही मेरी हार है, मुझे गोद लेकर सत्ता की आस लगाना ही मेरी हार है, मेरे उसूलों को आत्मसात करो वही मेरा सत्कार है। जात के बिच्छू को, जात के बिच्छू के डंकों को मैंने आजीवन हराया है, पाले जो इसको मेरे पीछे, पाले जो इसको मेरे पीछे, वह अपना नहीं पराया है। लड़ाई मेरी भेदभावों से, जाति नारी समानता की लड़ी है, प्रतिमा को मैंने कब माना, प्रतिमा को मैंने कब माना, तो क्या जताने ये मेरी खड़ी है। तो इसी के साथ मैं आप सभी को धन्यवाद देना चाहूँगा। सादर प्रणाम।
बहुत बहुत धन्यवाद नवीन जी। सुंदर शब्दों में आपने Bhimrao जी का वर्णन किया। ये वही है जो अपना अपमान सहते गए मगर हमारे जीवन को सम्मानित कर गए, और आज पूरी दुनिया इनके आगे झुकती है, इनका सम्मान करती है, इनका गुणगान करती है। तो अब अगला आमंत्रण मैं सीमा भड़ाना जी को देती हूँ, जो कि गाजियाबाद से हैं।
तो आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका बहुत बहुत स्वागत है सीमा जी, कृपया अपना काव्य पाठ प्रस्तुत करें।
कविता कैसी लगी, भीम कैसे लगे, आप कमेंट में ज़रूर लिखिएगा।
जी सभी को मेरा नमस्कार। मेरा विषय है सत्यजीत राय।
बहुत बहुत धन्यवाद।
भारत हीरों की खान रहा, भारत हीरों की।